हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का MJT education में। दोस्तों आज है 28 सितंबर। आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे 28 सितंबर 2023 के मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चंस के बारे में। पूरी वीडियो ध्यान से देखिएगा, पूरी वीडियो डिटेल में आपको समझाई गई है। जहां जहां रिवीजन आवश्यक है वहां वहां रिवीजन भी कराया गया है, तो एंड तक जरूर देखना। शुरू करते हैं सबसे पहले रिवीजन से। कल का रिवीजन करेंगे पहले, उसके बाद आज की करंट अफेयर की तरफ हम लोग बढ़ेंगे। तो कल के करंट अफेयर में हम लोगों ने पढ़ा था विश्व पर्यावरण स्वास्थ्य दिवस मनाया जाता है छब्बीस सितंबर को। भारत का चौवनवां टाइगर रिजर्व घोषित हुआ है वीरांगना दुर्गावती टाइगर रिजर्व। इसके अलावा ओडिशा विधानसभा की पहली महिला स्पीकर बन गई हैं दोस्तों प्रमिला मलिक। और हम लोगों ने कल पढ़ा था कि केंद्रीय मंत्री हरदीप सिंह पुरी जी ने नई दिल्ली में पहले भारत के पहले हरित हाइड्रोजन ईंधन सेल बस को हरी झंडी दिखाए हैं कर्तव्य पथ पर। और यूनिक्लो इंडिया का नया ब्रांड एम्बेसडर कैटरीना कैफ को बनाया गया है। इसके अलावा पीएम मोदी के सलाहकार के तौर पर विस्तार दिया गया है अमित खरे को, इनका कार्यकाल बढ़ाया गया है। इसके अलावा वाहिदा रहमान को दोस्तों इस बार का दादा साहब फाल्के पुरस्कार दिया जाएगा, ये होगा तिरपनवा। वैश्विक हल्दी सम्मेलन का आयोजन दोस्तों मुंबई में किया गया। और अभी हाल ही में खुद का app store developer platform launch किया है फोन पे ने। और अभी ओडीएफ प्लस गांव घोषित किए गए भारत के 75%, ये एक रिपोर्ट में बात सामने आई है। तो ये थे टॉप टेन करंट अफेयर के क्वेश्चंस कल की वीडियो से, जिनका आपने किया है क्विक रिवीजन। अब बात करेंगे आज की करंट अफेयर की, लेकिन आपको बता दूं पीडीएफ आपको यहां पर मिलेगा MJT ऐप पर ही, सिर्फ और सिर्फ MJT ऐप पर ही आप इसकी डिटेल पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हो। सभी महीनों की, सभी दिनों की आप जाकर के यहाँ पर अवेलेबल है, फ्री में डाउनलोड कर सकते हो, जाकर के डाउनलोड कर लेना। पहला क्वेश्चन देखते हैं, विश्व पर्यटन दिवस कब मनाया गया? तो कल ही मैंने इसके बारे में बताया था आपको कि विश्व पर्यटन दिवस 27 सितंबर को मनाया जाता है। तो 27 सितंबर को पर्यटन के प्रति अवेयरनेस फैलाने के लिए यह दिवस मनाया जाता है, दुनिया भर में पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए। पर्यटन आज के टाइम पर इकोनॉमी में एक बहुत बड़ा कंट्रीब्यूटर बन गया है। आप देखो पर्यटन को ही बढ़ावा देने के लिए, चाहे वो खाड़ी देश हो, चाहे वो अमेरिका या फिर यूरोपीय देश, तो यूरोपीय देश तो शुरुआत से ही ऐसे करते आए रहे हैं। अब इंडिया भी इसकी तरफ अग्रसर हो रहा है और इंडिया में भी आप देख रहे हो बहुत सारी चीजें बन रही हैं जिससे पर्यटन को बढ़ावा मिले, क्योंकि पर्यटन वाला जो होता है वन टाइम इन्वेस्टमेंट होता है और फिर लाइफ टाइम आपका एंजॉयमेंट होता है। तो इसीलिए यहाँ पर देखो पर्यटन दिवस ये मनाया जा रहा है। इस बार की थीम क्या है? टूरिज्म एंड ग्रीन इन्वेस्टमेंट, मतलब टूरिज्म को बढ़ावा भी दो और ग्रीन इन्वेस्टमेंट पर फोकस करो, यानी कोशिश ये रहे कि हम लोग हरित निवेश पर ज्यादा फोकस्ड रहें। ठीक है, चलो तो संयुक्त राष्ट्र के विश्व पर्यटन संगठन के द्वारा ये मनाया जाता है, उन्नीस सौ उन्यासी में इसकी शुरुआत की गई थी। अब देखो ये है यूएनडब्ल्यूटीओ, एक और आप सुनते हो डब्ल्यूटीओ, डब्ल्यूटीओ, ये डब्ल्यूटीओ जो है ना ये है वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन। क्या है? वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन, है ना। ये दूसरी चीज है, ये विश्व व्यापार संगठन है। इसके बारे में पूछा जाए तो इसका हेडक्वार्टर आप बताएंगे, इसका हेडक्वार्टर है जिनेवा में। इसका हेडक्वार्टर अगर पूछा जाए तो इसका हेडक्वार्टर आप बताएंगे इसका हेडक्वार्टर है मैड्रिड में, स्पेन में। ध्यान रखना इंपॉर्टेंट है, दोनों डब्ल्यूटीओ लिखा रहता है लेकिन इसी में लोग कंफ्यूज होते हैं। यूएन लगा रहेगा तो समझिए पर्यटन की बात की जा रही है, यूएन नहीं लगा है तो समझिए विश्व व्यापार संगठन की बात की जा रही है। आगे बढ़ते हैं, ये प्रमुख दिवस रहे अभी इस महीने के, तो हम लोग रिवीजन करेंगे आज। दो सितंबर को विश्व नारियल दिवस मनाया गया, पांच सितंबर को राष्ट्रीय शिक्षक दिवस मनाया जाता है, इंपॉर्टेंट है, सर्वपल्ली राधाकृष्णन जी की जयंती पर। अंतर्राष्ट्रीय चैरिटी दिवस पांच सितंबर को मनाते हैं, आठ सितंबर को अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस मनाते हैं, ये भी इंपॉर्टेंट है। आठ सितंबर को ही विश्व फिजियोथेरेपी दिवस मनाया जाता है, नौ सितंबर को विश्व ईद वाहन दिवस, दस दिसंबर को दस सितंबर को मनाया जाता है विश्व आत्महत्या रोकथाम दिवस, चौदह सितंबर को इंपॉर्टेंट डे है राष्ट्रीय हिंदी दिवस मनाया जाता है, पंद्रह सितंबर को इंजीनियर्स डे मनाया जाता है, पंद्रह सितंबर को ही अंतर्राष्ट्रीय लोकतंत्र दिवस मनाया जाता है, ये इंपॉर्टेंट है। पंद्रह सितंबर को ही विश्व लिम्फोमा जागरूकता दिवस मनाया जाता है, सोलह सितंबर को विश्व ओजोन संरक्षण दिवस मनाते हैं, ये भी इंपॉर्टेंट है। सत्रह सितंबर को विश्व रोगी सुरक्षा दिवस और अट्ठारह को मनाते हैं विश्व बांस दिवस। इक्कीस सितंबर को मनाते हैं हम लोग अंतर्राष्ट्रीय शांति दिवस, इक्कीस सितंबर को ही विश्व अल्जाइमर दिवस मनाया जाता है, बाईस सितंबर को विश्व रोज दिवस, बाईस को ही विश्व राइनो दिवस, तेईस सितंबर को अंतर्राष्ट्रीय सांकेतिक भाषा दिवस, पच्चीस सितंबर को अंत्योदय दिवस मनाया जाता है और पच्चीस सितंबर को विश्व फार्मासिस्ट दिवस, छब्बीस सितंबर को विश्व पर्यावरण स्वास्थ्य दिवस और सत्ताईस सितंबर को मनाते हैं विश्व पर्यटन दिवस। क्लियर है ना? जहां जहां स्टार लगा है पीडीएफ जब पढ़ना, रीड करना तो उसको लिख करके नोट डाउन कर लेना थीम सहित, ठीक है, पूछा जाएगा। अगला, हाल ही में तेरहवां हिंद प्रशांत सेना प्रमुख सम्मेलन कहां पर आयोजित किया गया? तो तेरहवां हिंद प्रशांत सेना प्रमुख सम्मेलन या कहें इंडो पैसिफिक, ये हिंद महासागर जो है उसे इंडियन ओशियन कहते हैं ना, तो इंडो पैसिफिक और प्रशांत महासागर है इसे अंग्रेजी में पैसिफिक ओशियन कहते हैं। तो इंडो पैसिफिक ये सेना प्रमुख का मतलब जो आर्मी चीफ होते हैं उनका सम्मेलन था और ये तेरहवां संस्करण था। इसका आयोजन अभी कहाँ किया गया? नई दिल्ली में किया गया है। दिल्ली के मानेकशॉ सेंटर में ये आयोजित किया गया है। एशिया पैसिफिक रीजन की अगर बात करें हम लोग तो एशिया पैसिफिक रीजन में जितने भी क्षेत्र आते हैं, जितने भी देश आते हैं, अगर उन देशों की अगर बात करें तो वहां पर दुनिया की चौसठ परसेंट आबादी रहती है अकेले इंडो पैसिफिक रीजन में, ठीक है। इसके अलावा वैश्विक सकल घरेलू उत्पाद यानी कि ग्लोबल जीडीपी का अगर देखें तो ग्लोबल जीडीपी का तिरसठ परसेंट योगदान अकेले रहता है इंडो पैसिफिक रीजन से। और तो और विश्व व्यापारिक व्यापार में अगर दुनिया भर के ग्लोबल ट्रेड में अगर देखा जाए तो इसका योगदान छियालीस प्रतिशत रहता है। ये डाटा बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। अभी ये ताजी इसी वाली मीटिंग में ये डाटा निकल करके आया हुआ है। 2024-25 में भारत ने लक्ष्य रखा है कि पैंतीस हजार करोड़ रुपए का एक रक्षा निर्यात लक्ष्य रखेंगे। मतलब हम लोग अब ना सिर्फ इंपोर्ट कर रहे हैं बल्कि एक्सपोर्टेशन पर भी ध्यान दे रहे हैं। कौन सी चीज का एक्सपोर्ट? रक्षा निर्यात, मतलब कि डिफेंस इक्विपमेंट का भी अब हम लोग एक्सपोर्टेशन करेंगे। तो डिफेंस एक्सपोर्टेशन कितना करेंगे? 2024-25 में हम लोगों ने टारगेट सेट किया है पैंतीस हजार करोड़ रुपए का, ठीक है। आपको पता होगा कि भारत दुनिया का सबसे ज्यादा, सबसे बड़ा रक्षा या कहें सैन्य इक्विपमेंट खरीदने वाला देश है।
सेना पर खर्च के मामले में या कहीं सेना के निर्यात के मामले में सबसे आगे है भारत। सऊदी अरब को भी पीछे कर दिया है भारत ने। तो ये चीजें हैं। यहाँ पर अभी ये कॉन्फ्रेंस हुआ सेना प्रमुखों का था, इसलिए सेना से रिलेटेड चीजें निकल करके आ रही हैं। आगे एशियन गेम्स 2023 में भारत ने किस खेल में 41 वर्षों के बाद गोल्ड मेडल जीत करके इतिहास रचा? देखो ये स्टोरी ना बड़ी इंटरेस्टिंग है। 41 वर्षों के बाद गोल्ड मेडल आया और किसमें आया है? ये आया है घुड़सवारी में भारत के पास। इससे पहले भारत ने अठारह, सॉरी, उन्नीस सौ बयासी में ये मेडल जीता था। उन्नीस सौ बयासी के बाद भारत ने अभी जीता है। उन्नीस सौ बयासी में इसलिए जीता था कह सकते हैं क्योंकि नई दिल्ली में आयोजन हुआ था एशियन गेम का, नई दिल्ली में आयोजन हुआ था। तो भाई जब घरेलू टीम रहता, घरेलू मैच रहता है ना, तो अक्सर चीजें जो है मेडल्स की संख्या वगैरह वैसे ही ज्यादा हो ही जाती हैं, क्योंकि प्रोत्साहन मिलता है भाई ऑडियंस का भी, थोड़ा सा घरेलू पिच भी रहता है। लेकिन अब 41 वर्षों के बाद जो चाइना में 41 वर्षों के बाद गोल्ड मेडल जीत करके भारतीय टीम ने इतिहास रच दिया। इंटरेस्टिंग स्टोरी इनकी पता है क्या है? ये जो घुड़सवारी की जो टीम थी ना, ये जो घुड़सवारी की टीम थी, इनको क्वालिफाई ही नहीं किया गया, मतलब इनको भेजने के लिए इंडिया ने अप्रूवल ही नहीं दिया था कि आप लोग एशियन गेम में जाओगे खेलने। इन्होंने अपने बोर्ड से, मतलब जिस बोर्ड में ये लोग हैं, जिसके तहत ये आते हैं, काम खेलते हैं, उस बोर्ड के खिलाफ दिल्ली हाई कोर्ट गए। दिल्ली हाई कोर्ट में जाकर के केस लड़े, सब कुछ हुआ। उसके बाद फिर मजबूरी में आकर के इनको अप्रूवल मिला कि चलो भैया जाओ, ठीक है चले जाओ। और देखो गोल्ड लेकर के आ गए। ठीक है, फिलहाल अगर अभी के केस में बात करें तो ये ये जो पांचों आपको दिख रहे हैं, चारों पांचों, ये अनुज अग्रवाला हैं, इसमें हृदय विपुल चेड़ा है, सुदीप्ति हेजला है और दिव्य कीर्ति सिंह है। तो इनकी टीम ने यहाँ पर मेडल जीता है और एशियन गेम्स में घुड़सवारी में। यहाँ पर आज के टाइम पर अगर बात करें, अगर आपको क्लियर दिख रहा हो तो आज के टाइम पर स्थिति की बात करें, वैसे ये पेज जो है मैं हटवा दूंगा बाद में, क्योंकि जब एशियन गेम्स फाइनल हो जाएगा उसके बाद आपको पूरा पूरा एनालिसिस दिया जाएगा। अभी के टाइम में बात करूं ताजा ताजा की, तो इंडिया आज के टाइम पर सातवें पोजीशन पर चल रहा है। इंडिया ने अभी तक पांच गोल्ड जीते हुए हैं, सात सिल्वर जीते हैं और दस ब्रॉन्ज मेडल जीते हैं। टोटल इंडिया के मेडल है बाईस, ठीक है ना, टोटल इंडिया के मेडल ट्वेंटी टू हैं, ठीक है, और इसमें पांच गोल्ड हैं, ये ध्यान रखिएगा। अगर हम लोग बात करें पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना की, चाइना की ना छिहत्तर गोल्ड चल रहे हैं, सेवेंटी सिक्स गोल्ड मेडल ये अभी जीता हुआ है अभी तक में ही। एक सौ चालीस मेडल इसके टोटल हो चुके हैं। एशियन गेम आया है तो कुछ चीजें जान भी लो। एक तो भारतीय टीम का जो स्पॉन्सर है, भारतीय टीम को कौन स्पॉन्सर कर रहा है? अमूल जो है स्पॉन्सर कर रहा है। इसके अलावा ध्वजवाहक अगर पूछा जाएगा आपसे, ध्वजवाहक, ध्वजवाहक मेल के लिए दोस्तों हरमनप्रीत सिंह है, हरमनप्रीत सिंह है, और फीमेल के लिए, फीमेल के लिए लवलीना बोरगोहेन है, ठीक है। दोनों का नाम आप याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट है। एशियन गेम्स का ये संस्करण कौन सा है? उन्नीसवां संस्करण है। कहाँ हो रहा है? ये हो रहा है ह्वांगझोउ में, जो कि पड़ता है चीन में, ठीक है। पिछला वाला कहाँ हुआ था? जकार्ता में हुआ था, इंडोनेशिया में हुआ था। अगला है ब्लूमबर्ग के अनुसार किस देश की मुद्रा दुनिया में सबसे अच्छा प्रदर्शन करने वाली मुद्रा बन गई है? ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।
दुनिया की सबसे बेहतरीन प्रदर्शन करने वाली मुद्रा बन गई है इस तिमाही में, कहा कि अफगानिस्तान की। गलती से भी यहाँ इंडिया, ऑस्ट्रेलिया या अमेरिका मत लगा देना। अफगानिस्तान की मुद्रा जो है आज के टाइम पर सबसे बेस्ट परफॉर्म कर रही है। पता है क्यों? क्योंकि इन्होंने ये कहा है साफ साफ तौर पर कि जो अगर कोई भ्रष्टाचार करेगा तो उसको सजा दी जाएगी, ठीक है। ये सजा ये वाली नहीं, इंडिया वाली या अमेरिका वाली सजा कि ठीक है केस चलेगा जेल में डाल देंगे, यहाँ पे सजा कुछ दूसरी ही होती है, है ना। तो यहाँ पर कोई गलती से भी भ्रष्टाचार करने की नहीं सोच रहा है और इस वजह से 9% ग्रोथ इस तिमाही में हुई है और इस साल में अभी तक 14% की ग्रोथ हुई है इसकी मुद्रा की। हालांकि ये ग्रोथ हम लोग ये नहीं कहेंगे कि जैसे आ, बहुत ज्यादा है अगर इंडिया के कंपैरिजन में या फिर अमेरिका के कंपैरिजन में। कारण ये है कि पहले तो समझो कि मुद्रा एकदम डूबी गई थी, जब डूब गई थी तो उसका अगर थोड़ा भी बढ़ेगा तो वो ज्यादा परसेंटेज में लगेगा, है ना। फॉर एग्जाम्पल आप समझो जैसे 10 में से आप 5 चीजें प्राप्त करते हो तो इसका मतलब हुआ कि आप 50% प्राप्त कर लिए, लेकिन जब 100 में से आप 5 चीजें प्राप्त करते हो तो इसका मतलब आज पा-, आप 5% ही प्राप्त किए, है ना। तो दोनों ही केस में आप 5 ही चीज प्राप्त कर रहे हो, लेकिन परसेंटेज ज्यादा है। तो ऐसे यहाँ पर भी है, इसकी मुद्रा एकदम डूब चुकी थी जब तालिबान ने अफगानिस्तान पर कब्जा किया, लेकिन अब वो फिर से उभर रही है क्योंकि इन्होंने बहुत सारी चीजें, अ, जो है ये शुरू की हैं, बहुत सारे रूल्स रेगुलेशन लाए हैं, धीरे-धीरे अपने आप को स्टेबल गवर्नमेंट के रूप में ये रिप्रेजेंट कर रहे हैं। तो इस साल में अभी तक चौ-, 14% ग्रोथ और इस तिमाही में भी 9% की ग्रोथ देखी गई है। यहाँ की मुद्रा क्या है? अफगान अफगानी है। अफगानिस्तान की मुद्रा अफगान अफगानी है। तालिबान अफगान ने यहाँ पर ऑनलाइन ट्रेडिंग में भी इन्होंने बैन लगा रखा है कि ऑनलाइन ट्रेडिंग कोई करेगा ही नहीं, ठीक है। ऑनलाइन ट्रेडिंग वगैरह पर भी बैन लगाया है और कहा है कि सख्त से सख्त सजा देंगे। बहरहाल ये सब रिपोर्ट कौन बता रहा है? ये बहुत ही, अ, पॉपुलर जो एजेंसी है ब्लूमबर्ग, उसकी रिपोर्ट है, तो कोई हल्की फुल्की एजेंसी की रिपोर्ट नहीं है ये। अफगानिस्तान, ठीक है। अब देखो अफगानिस्तान है कहां पर, इंडिया का मैप अगर आपको दिख रहा है तो ये रहा अपना प्यारा भारत, यहां पर आप क्रॉस करोगे पाकिस्तान, पाकिस्तान के बाद आपको दिख जाएगा अफगानिस्तान। देखो एक्चुअली में ना अफगानिस्तान यहाँ पर बॉर्डर शेयर तो करता है, अगर हम लोग देखें तो इसके लिए डूरंड रेखा है, लेकिन एक्चुअली में इधर वाला जो एरिया है अभी ये पीओके है और पीओके पर यानी पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर है, यहाँ पर अभी पाकिस्तान का कब्जा है। तो इस वजह से अगर देखें हम लोग प्रैक्टिकली ग्राउंड पे तो हम लोग अफगानिस्तान से बॉर्डर नहीं शेयर कर रहे हैं, लेकिन अगर हम लोग अपना देखें सेंटीमेंट के हिसाब से तो यहाँ पर भी हम लोग बॉर्डर लगाते हैं और सबसे कम, सबसे छोटी सीमा हम लोग अफगानिस्तान से ही लगाते हैं। सबसे लंबी सीमा किससे लगाते हैं? बांग्लादेश से। और सबसे छोटी सीमा किससे लगाते हैं? अफगानिस्तान से। अफगानिस्तान भारत की सीमा रेखा को क्या कहते हैं? डूरंड लाइन कहते हैं, ठीक है। और यहाँ पर अफगानिस्तान, पाकिस्तान और इंडिया की लाइन को क्या कहते हैं? इसे रेड क्लिफ रेखा करते हैं, कहते हैं, है ना, जिसको पार करके आई थी सीमा, नहीं इसको पार करके नहीं आई, दुबई होके आई थी वो।
तुम लोग को कुछ नहीं पता। अफगानिस्तान जो है ना, देखो यहाँ पर इसके सुप्रीम लीडर कौन है? इसके सुप्रीम लीडर हैं हिबातुल्लाह अखुंदाजा, ठीक है। और प्राइम मिनिस्टर कौन है? ये है हसन अखुंद, ये अभी एक्टिंग है, अभी कार्यवाहिक हैं। चीफ जस्टिस, चीफ जस्टिस को तो यहाँ पे जरूरत ही नहीं है, ये लोग खुद ही दे देते हैं जस्टिस। तो फिलहाल ये सारी चीजें रही, काबुल इसकी राजधानी है। आगे बढ़ते हैं। हाल ही में किसके द्वारा लिखी गई पुस्तक tales from the home of wags and wiggles launch किया गया? तो दोस्तों ये पुस्तक अभी हाल ही में लिखा है किसने? विजया राघवन ने। विजया राघवन यहाँ पर आपको दिख रहे हैं, इनकी ये पहली पुस्तक है और इन्होंने ये पुस्तक लिखी हुई है tales from the home of wags and wiggles. Clear? पिछले दिनों में भी जो पुस्तकें चर्चे में आई थी उनको हम लोग रिकॉल कर लेते हैं। जैसे जैसे हम लोगों ने पढ़ा था द ऑटोबायोग्राफी ऑफ गॉड, ये लीला लीना कुमार ने लिखा हुआ है। सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास, ये पीएम मोदी के भाषणों पर आधारित पुस्तक है। Pitch side, pitch side important पुस्तक है, याद रखना। इसको लॉन्च किया है अमृत माथुर ने। Heritage tales of Goa, when parallel light meet line meets और एंटे प्रिया कविता काल, ये पी एस श्रीधरन पिल्लई ने लॉन्च किया है, गोवा के ये राज्यपाल हैं। ड्रंक ऑन लव, ये विपुल रिखी की पुस्तक है। कुछ अधूरे शब्द आशुतोष अग्निहोत्री ने लिखा है। मानसून अभय के की पुस्तक है। How prime ministers decide Neerja Chaudhary ने लिखा है। और कारगिल एक यात्री की जुबानी ऋषि राज की पुस्तक है। क्लियर है ना? अच्छा, एक और जरूरी बात मैं आपसे करना चाहूंगा। देखिए कुछ लोग ना एड से अफेंड हो जाते हैं, जब मैं यहाँ पर बीच में वीडियो में ऐड लगाता हूँ तो अफेंड हो जाते हैं। देखो भाई, यहाँ पर जो आपको कंटेंट फ्री में दिया जा रहा है ना, कुछ भी चीज़ें फ्री नहीं होती हैं। अगर मैं आपको यहाँ पर फ्री में चीज़ें दे पा रहा हूँ तो इसके पीछे कारण ये है कि यहाँ पर जो ऐड लगाया जाता है उससे रेवेन्यू आता है। ये जो चीज़ें मिल रही हैं आपको, ये जो लाइट यहाँ पर चलता है ना, जितनी देर का यहाँ पर क्लास होती है, कम से कम कुछ नहीं तो आठ दस यूनिट का बिजली बन जाता है, ठीक है। इसके बाद ये तीस मिनट की जो वीडियो होती है ना, आपको पता नहीं होगा, शायद दो से ढाई जीबी का एक वीडियो होता है जो अपलोड होती है। डाटा इंटरनेट कनेक्शन चार्ज, इतनी जो लाइट लगी है। इसके बाद फिर जो लोग पीपीटी बनाते हैं उनको भी हमें सैलरी देनी होती है। जो लोग बाकी जो काम करते हैं या फिर कंटेंट ढूंढा जाता है तीन से चार घंटे, उसके बाद हमको भी तो अपना सर्वाइव करना है। आप लोग तो नौकरी पा करके निकल निकल जाओगे, तो इसलिए थोड़ा सा हमारा भी समझो। पाँच मिनट के बाद ही ऐड मैं लगाता हूँ, हमेशा पाँच मिनट के अंतराल पर ही ऐड लगाया जाता है। अब शुरुआत में मुझे याद है तीन मिनट पर ही ऐड लगाया जाता था, लेकिन आप लोग के कहने पर मैंने इसको धीरे धीरे बढ़ा करके पाँच मिनट पर कर दिया है। तो पाँच पाँच मिनट के अंतराल पर ऐड आता है। यार आप आईपीएल देखते हो या फिर क्रिकेट देखते हो, एक विकेट गिरता है, पांचवी गेंद पर अगर विकेट गिरती है तब भी ऐड आता है, फिर एक गेंद होती है उसके बाद फिर ऐड आता है, वहां पर आप नहीं क्लेम करते हो, ठीक है, कि क्यों बार बार ऐड दिखा रहे हो। और हर ओवर में ऐड आता है, मेडन ओवर गया तो छह गेंद आपका एक मिनट में गुजरेगा, उसके बाद फिर ऐड आएगा। तो आप थोड़ा सा समझो हमारी चीज़ को भी, ठीक है। कोई हम लोग फंडेड कंपनी नहीं है, कोई फंडिंग नहीं हुई है, आपकी ज़रूरत मैं पूरा कर रहा हूँ, मेरी ज़रूरत आप पूरा कीजिए, ठीक है। तो जो ऐड लगाते हैं इस पर, जैसे कभी कभी वैसे तो सब लोग समझते हैं लगभग लगभग, कुछ लोग हैं जो फिर कमेंट करते हैं कि ऐड ना लगाया करो, ऐड क्यों लगाते हो, बहुत ऐड लगाने लगे हो। तो थोड़ा सा ये मतलब अजीब सा लगता है कि जहाँ पर नहीं बोला जाता वहां पर लोग बोल देते हैं, और जहां पर नहीं बोल सकते जो बड़ी फर्म होती है वहां नहीं लोग बोलते हैं। चलो अगला, सितंबर 2023 में निम्न में से किस उपलक्ष्य में आरोग्य मंथन कार्यक्रम का आयोजन किया गया? तो आरोग्य मंथन कार्यक्रम जो है ये अभी आयुष्मान भारत पीएम जय योजना के पांच वर्ष पूरा होने के अवसर पर, साथ ही साथ आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन के दो वर्ष पूरे होने के उपलक्ष्य में, इन दोनों उपलक्ष्य में इसका आयोजन किया गया। तो उपरोक्त तो दोनों ऑप्शन आपका हो जाएगा करेक्ट। अभी क्या आयोजन किया गया इन दोनों के उपलक्ष्य में? आरोग्य मंथन कार्यक्रम, ठीक है। अब इसको देखो, आरोग्य मंथन कार्यक्रम जो है, जो अपना हेल्थ मिनिस्ट्री है यानी कि स्वास्थ्य मंत्रालय है, और जो एनएचए है यानी कि राष्ट्रीय स्वास्थ्य प्राधिकरण, तो इसके द्वारा ये आयोजित किया गया। कहां पर? नई दिल्ली के विज्ञान भवन में 25 और 26 सितंबर को। बेसिकली प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना है क्या, इसको समझो। इसके तहत ना पांच पांच साल के लिए जो जिनका आयुष्मान कार्ड बना होता है उनको पांच पांच साल तक के लिए पांच लाख रुपए तक का हेल्थ इंश्योरेंस दिया जाता है। हेल्थ इंश्योरेंस मतलब अगर उनको हेल्थ से रिलेटेड कोई इशू है तो वो हॉस्पिटल्स में जाएंगे, जो लिस्टेड हॉस्पिटल्स हैं उनमें उनका फ्री में इलाज किया जाएगा, ठीक है। पांच लाख तक का अगर खर्च आना होगा तो। और ऐसे ही यहाँ पर आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन भी शुरू किया गया, जिससे डिजिटलीकरण के माध्यम से भी इसको कनेक्ट किया जाए। तो दोनों योजनाएं जब जब शुरू हुई ये पूछा जाएगा आपसे। जैसे आयुष्मान भारत जो जिसे जन आरोग्य योजना भी कहते हैं, तो इसकी शुरुआत हुई थी 23 सितंबर 2018 को। बहुत ही इंपॉर्टेंट डेट है, इसको याद रखना। इसके बाद अभी जो आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन शुरू किया गया, इसकी शुरुआत अभी दो साल पहले यानी 27 सितंबर 2021 को हुई थी। तो ये चीजें हैं। और और एक चीज बात, आयुष्मान भारत जो प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना है या जिसे आयुष्मान भारत योजना भी कहते हैं शॉर्ट फॉर्म में, ये दुनिया की सबसे बड़ी हेल्थ इंश्योरेंस स्कीम है। दुनिया की सबसे बड़ी हेल्थ इंश्योरेंस स्कीम, ठीक है। आगे, किस राज्य सरकार ने महिला बीट अधिकारियों को शक्ति दीदियां नाम दिया? यानी कि महिला बीट अधिकारियां जो होंगी उनको शक्ति दीदियां आप कहा जाएगा। तो ये उत्तर प्रदेश सरकार ने ऐसा किया है। देखो उत्तर प्रदेश सरकार जो है ना, एक बार शक्ति मिशन फिर से शुरू करने जा रहा है। तो इसके तहत जो मिशन बीट के जो भी लेडीज हैं उनको उनको मिशन शक्ति अभियान के तहत शक्ति दीदियों के नाम से जानेगा या पुकारेगा। तो शक्ति दीदियां ये कही जाएंगी, महिला बीट अधिकारियां जो होंगी। इस अभियान का उद्देश्य है राज्य में महिलाओं की सुरक्षा, सम्मान, इन सबको आत्मनिर्भरता को बढ़ावा देना। उत्तर प्रदेश सरकार ने ये किया है, तो आप उत्तर प्रदेश से आप जान लो यहाँ पर कि कब कब चर्चे में रहा था उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश सरकार ने अभी 29 जून को जब राष्ट्रीय सांख्यिकी दिवस हम लोग मनाते हैं तब को व्यापारी कल्याण दिवस घोषित किया है इन्होंने। तुलसी जलप्रपात पर स्काई वॉक ग्लास ब्रिज बन रहा है जो कि यूपी का पहला होगा, भारत का तीसरा। उत्तर प्रदेश कैबिनेट ने 18 अटल आवासीय स्कूलों को मंजूरी दी है। परियोजनाओं के लिए बैंक से धनराशि प्राप्त करने में सबसे ऊपर है। ये कन्नौज में उत्तर प्रदेश का अपना पहला ई ऑफिस सिस्टम शुरू किया है। महाराजगंज में विश्व का पहला एशियाई किंग गिद्ध संरक्षण केंद्र खोला जा रहा है। लखनऊ में देश की पहली नाइट सफारी खुल रही है और तेरह एक्सप्रेस वे वाला राज्य तो है ही। वैक्यूम आधारित सीवर सिस्टम ये आगरा में शुरू किया गया है और अभी गिफ्ट डीड योजना शुरू की गई प्रॉपर्टी ट्रांसफर को लेकर के। उत्तर प्रदेश आप देखोगे यहाँ पर उत्तर प्रदेश यहाँ पर दिख जाएगा, कई दिन हो गए हैं उत्तर प्रदेश के बारे में बताए हुए, चलिए आज डिटेल में जान लेते हैं। आठ राज्यों से और एक केंद्र शासित प्रदेश से अपना बॉर्डर शेयर करता है। ये आठ राज्य हैं उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, हरियाणा, इसके अलावा राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड और बिहार। यहाँ पर आपको दिल्ली केंद्र शासित प्रदेश भी मिल जाएगा। ऊपर ये नेपाल से बॉर्डर शेयर करता है। ये अगर बात करें क्षेत्रफल की दृष्टि से तो क्षेत्रफल के मामले में ये चौथा सबसे बड़ा राज्य है। राजस्थान पहला है और ये चौथा सबसे बड़ा राज्य है। जनसंख्या के मामले में टॉप पर है। अब जनसंख्या ज्यादा है तो जिलों की संख्या भी ज्यादा है, पचहत्तर जिले हैं यहाँ पर। विधानसभा में सीटें भी सबसे ज्यादा है, चार सौ तीन है यहाँ पर। लोक विधान परिषद भी यहाँ पर है और सौ विधान परिषद में सीटें हैं। लोकसभा में सबसे ज्यादा अस्सी सीट जाती है, राज्यसभा में सबसे ज्यादा इकतीस सीट जाती है। इकलौता नेशनल पार्क यहाँ पर है, कौन सा? दुधवा नेशनल पार्क, जो कि कहाँ पर है? लखीमपुर खीरी जिले में है दुधवा नेशनल पार्क, यूपी का इकलौता नेशनल पार्क। नवाबगंज पक्षी अभ्यारण्य है, पीलीभीत टाइगर रिजर्व है, चंद्रप्रभा गेंद सेंचुरी है, इटावा लायन सफारी है, रामगढ़ ताल, सुरहा ताल, गोविंद बल्लभ पंत सागर, मोती झील, ये यहाँ के प्रमुख झीलें हैं। चरकुला, नौटंकी, रासलीला, रामलीला, धोबिया थाली, पौता झोरा, ये यहाँ के प्रमुख लोक नृत्य और लोक कलाएं हैं। आगरा, वाराणसी, प्रयागराज, मथुरा यहाँ के प्रमुख चीजें हैं। बीजेपी से योगी आदित्यनाथ जी दो बार से सीएम है यहाँ पर। आनंदीबेन पटेल जी यहाँ की गवर्नर है। लखनऊ यहाँ की राजधानी है, नवाबों का शहर। आगे बात करते हैं। सितंबर 2023 में खिलाड़ी श्रेणी में अंतर्राष्ट्रीय टेनिस हॉल ऑफ फेम के लिए नामांकित होने वाले पहले एशियाई पुरुष खिलाड़ी कौन बने? तो दोस्तों हॉल ऑफ फेम में शामिल होने वाले पहले एशियाई पुरुष खिलाड़ी बन गए हैं लिएंडर पेस। अब देखो कहीं कहीं आर्टिकल में पहले एशियाई खिलाड़ी लिखा गया, लेकिन जब मैंने रिसर्च किया तो पता चला एक और एशियाई खिलाड़ी इनसे पहले नॉमिनेट हो चुकी हैं, लेकिन वो लेडी हैं, तो यहाँ पर पुरुष किया गया। तो लिएंडर पेस जो है ना, ये जो कि भारत के टेनिस खिलाड़ी हैं, अंतर्राष्ट्रीय टेनिस हॉल ऑफ फेम से अभी इनको नॉमिनेट किया गया है। नॉमिनेट करने का मतलब ये नहीं हुआ कि ये जीत गए हैं या इनको शामिल कर लिया गया है हॉल ऑफ फेम में। नॉमिनेशन मतलब कि इनको शॉर्टलिस्टेड किया गया है। तो ऐसे छह लोगों को शॉर्टलिस्टेड किया गया है, जिनमें से एक ये भी है लिएंडर पेस। किस खेल से संबंधित है? टेनिस से संबंधित है। तो छह लोग जो टोटल हैं उनमें है Cara Black, Ana yellow Ivanovic, Carlos Moya, Daniel Nestor और फ्लोविया पेनेटा। ये पांच हैं और लिएंडर पेस जो है ये छह है। तो अब इनमें से देखा जाता है कि कितने लोग को शामिल किया जाएगा। हो सकता है एक को भी शामिल किया जाए, हो सकता है दो तीन को शामिल कर लिया जाए, हो सकता है छह के छह को शामिल कर लिया जाए। ठीक है, इससे पहले 2019 में लीना लीना नाम की एक टेनिस खिलाड़ी है, इनको भी इसमें हॉल ऑफ फेम में, international tennis hall of fame में नॉमिनेट किया गया था। तो ये बनी थी पहली खिलाड़ी और ये है पहले पुरुष खिलाड़ी, ठीक है ना, एशिया के। ध्यान रहे एशिया की बातें हो रही है, बाकी लोग जो है ये एशिया के नहीं है। ठीक है, आपको अगर याद हो टेनिस से ही संबंधित है दोस्तों रोहन बोपन्ना, टेनिस से ही संबंधित है रोहन बोपन्ना। और रोहन बोपन्ना ने अभी बोपन्ना ने अभी दोस्तों डेविस कप से संन्यास लिया है, डेविस कप से कप से संन्यास लिया है, ठीक है ना। ये बात याद रखिएगा, अभी रिसेंट news है तो पूछा जा सकता है आपसे। चलिए आगे बढ़ते हैं। हाल ही में किस राज्य में एक मेगा राष्ट्रीय कार्यक्रम शक्ति 2023 का आयोजन किया गया? शक्ति, देखो शक्ति नाम ना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। शक्ति अभी मैं बताऊंगा, कई जगहों पर ये चर्चे में आया है। शक्ति 2023 का आयोजन दोस्तों ये तमिलनाडु में किया गया। इसका आयोजन केंद्र सरकार के द्वारा किया गया था। ये एक मेगा नेशनल प्रोग्राम था, राष्ट्रीय प्रोग्राम था। तो यहाँ पर देखिए ये किया गया, आईजीसीएआर की अध्यक्षता में ये किया गया है। इंदिरा गांधी परमाणु अनुसंधान के अनुसंधान केंद्र यानी आईजीसीएआर कलपक्कम तमिलनाडु में इसका आयोजन किया गया, केंद्र सरकार के द्वारा कराया गया। शक्ति 2023 नाम से मेगा नेशनल प्रोग्राम एक। इसकी थीम रखी गई थी technological advances and social upliftment, ठीक है, महिलाओं की भूमिका टेक्नोलॉजी में कैसे बढ़ाई जाए इस पर लेकर के ये कम केंद्रित था। अब देखो शक्ति क्या है, शक्ति ये नाम तो इसमें रखा गया है, ठीक है। शक्ति नाम से अगर आपको याद हो तो शक्ति योजना भी शुरू किया था किसने, कर्नाटक सरकार ने शक्ति अभियान शुरू किया था, शक्ति अभियान योजना, और उसके तहत ये बसों में बसों में महिलाओं की यात्रा मुफ्त किए थे। इसके अलावा इसके अलावा अगर याद दो आपको तो शक्ति नाम से हम लोग क्या करते हैं, एक्सरसाइज भी करते हैं, एक्सरसाइज शक्ति करते हैं, भारत और फ्रांस के बीच में होता है। शक्ति, वरुण और उसके बाद गरुड़, इसके अलावा फ्रेंजेक्स, ये सभी फ्रांस के साथ हम लोग करते हैं। तो शक्ति जो है इसका आप अच्छा, और इसके अलावा ऑपरेशन ऑपरेशन शक्ति, ऑपरेशन शक्ति जो है याद हो अगर आपको, ऑपरेशन शक्ति ये हम लोगों ने ये हम लोगों ने कोड रखा था, कोड नेम रखा था किसका, पोखरण परीक्षण का। पोखरण परीक्षण जो हुआ था ना उसका था। तो शक्ति से ये चीजें आप याद रखेंगे। हाल ही में किस राज्य सरकार ने मुख्यमंत्री अल्पसंख्यक उद्यमी योजना शुरू किया? मुख्यमंत्री अल्पसंख्यक उद्यमी योजना ये शुरू किया है दोस्तों बिहार राज्य सरकार ने। बिहार के सीएम है नीतीश कुमार जी, आठ बार से ये सीएम है, आठ बार से सीएम है और इन्होंने ये अनाउंसमेंट किया है इस योजना का, मुख्यमंत्री अल्पसंख्यक उद्यमी योजना। इसके तहत क्या होगा, इसके तहत, इसके तहत दोस्तों जो अल्पसंख्यक हैं, जो माइनॉरिटीज हैं, उनमें अगर कोई उद्यम करना चाहता है तो उसके लिए ये दस लाख रुपए तक का लोन प्रोवाइड करेंगे। ये दस लाख रुपए तक के लोन में पांच लाख तो सब्सिडी के रूप में मिलेगा और बाकी जो धनराशियां हैं वो धीरे धीरे करके उनको लौटाना होगा ईएमआई के रूप में, ठीक है। तो किसे मिलेगा, माइनॉरिटी कम्युनिटी को और उद्यम के लिए मिलेगा, यानी खुद का अगर अपना उद्यम स्टार्टअप स्टार्ट करने स्टार्ट करना चाहते हैं तो उसके लिए मिलेगा। अब बिहार आया है तो बिहार पिछले दिनों में क्यों चर्चे में रहा था उसको भी हम लोग रिकॉल करेंगे। एक तो पोषण जागरूकता सूचकांक में ये सबसे नीचे रहा था, राजकोषीय स्वास्थ्य रिपोर्ट में भी ये सबसे नीचे रहा था, गैंडों के लिए राइनो टास्क फोर्स का गठन इन्होंने किया हुआ है, ठीक है ना। और भारत में सबसे अधिक सूक्ष्म उधार लेने वाला राज्य है। दुनिया का सबसे बड़ा रामायण मंदिर बनाएंगे ये, पूर्वी चंपारण जिले में बनाएंगे और 500 करोड़ का खर्च आएगा, 2025 तक बनेगा। थावे महोत्सव मनाया गया, पश्चिमी चंपारण के मिर्चा चावल को अभी जीआई टैग दिया गया था। और मैथिली ठाकुर ये चुनाव आयोग द्वारा बिहार का स्टेट आइकन बनाया गया इन्हें। बिहार अगर आप इंडिया के मैप में देखोगे तो यहाँ पर आपको उत्तर प्रदेश के बगल में दिख जाएगा बिहार। बिहार अपना बॉर्डर किससे किससे लगाता है?
तो देखिएगा बिहार अपना बॉर्डर लगाता है दोस्तों उत्तर प्रदेश से, झारखंड से, इधर ये पश्चिम बंगाल से लगाता है और ऊपर इधर नेपाल से लगाता है, ठीक है। बिहार के सीएम नीतीश कुमार और राजेंद्र विश्वनाथ अरलेकर यहाँ के गवर्नर हैं। पटना यहाँ की राजधानी है। यहाँ पर अगर बात करें नेशनल पार्क की तो वाल्मीकि नेशनल पार्क बहुत पूछा जाता है, वाल्मीकि नेशनल पार्क। कैमूर भी है, इसके अलावा राजगीर है, भीमबंधु है। जाट जटिन डांस ये भी इंपॉर्टेंट है, याद रखना। झुमरी डांस इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा यहाँ का एक बहुत ही फेमस लोक कला है गोदना। गोदना यहाँ की लोक कला है, लोक कला है, ये पूछी जाती है। ओके, बिहार में दोस्तों 38 जिले हैं, विधानसभा में 243 सीटें हैं, लोकसभा में 40 और राज्यसभा में 16 सीट यहाँ से जाती है। तो ये तो थे दोस्तों आज के दिन के टॉप 10 करंट अफेयर के क्वेश्चंस। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो आप इसे लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा अपने दोस्तों के साथ और इस WhatsApp Channel को भी ज्वाइन कीजिए। WhatsApp Channel आ गया है, जिनके जिनके में अपडेट आ चुका है, जिनके में WhatsApp Channel वाला फीचर आ चुका है, वो जाकर के इसे ज्वाइन कर लें। आप सिंपली ये जो पीडीएफ मैं आपको दूंगा, ये डिटेल वाली MJT ऐप पर, उसको डाउनलोड करना और इसी इमेज पर जाकर के क्लिक करना, तो आप सिंपली ज्वाइन हो पाओगे। या फिर डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है WhatsApp Channel का, आप वहां से भी जाकर के ज्वाइन हो सकते हो। और अगर आप हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करना चाहते हो तो उसको भी ज्वाइन कर लेना। शाम को लाइव क्लासेस होती हैं, इसमें आपको पीडीएफ वगैरह मिल जाएंगे उसकी। लास्ट डे के क्वेश्चंस की बात करते हैं। कल हम लोगों ने पूछा था पंडित दीनदयाल उपाध्याय की पुण्यतिथि पर समर्पण दिवस कब मनाया जाता है। प्रत्येक वर्ष दोस्तों ये मनाया जाता है 11 फरवरी को। एशियाई विकास बैंक के उपाध्यक्ष कौन नियुक्त किए गए हैं, इंपॉर्टेंट है, ये भार्गव दास गुप्ता जी नियुक्त किए गए हैं। अगला आज आपको क्या बताना है कि बावनवां दादा साहब फाल्के पुरस्कार किसने जीता था। इक्यावनवां बता देना, पचासवां बता देना, उनचासवां भी बता देना और तिरपनवां भी बता देना। भारत की पहली महिला कैबिनेट मंत्री और पहली महिला स्वास्थ्य मंत्री कौन थी, दोनों ही क्वेश्चन बताइए। देखिए कल ये सब चीजें आपको बताया गया था डिटेल में, कल की वीडियो देख लेना जरूर, बहुत इंपॉर्टेंट है ये वाला पोर्शन तो जरूर देखना आप। चलिए थैंक यू सो मच यहाँ तक वीडियो देखने के लिए। मिलेंगे अब अगली क्लास में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।